नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, आज का ये जो एपिसोड है वो थोड़ा सा अलग होगा। मैं इसमें इकॉनमी में क्या हुआ है उसके बारे में बात करने नहीं आया हूं, मैं इकॉनमी की भविष्य के बारे में बात करने आया हूं, क्योंकि ये जो कोविड का सेकेंड वेव है ये पहले से भी बुरा है, पिछले साल से भी बुरा है, ये साफ है। और बहुत सारे जो वैज्ञानिक हैं जो ऐसे डेटा मॉडलिंग करते हैं, प्रिडिक्शन करते हैं, वो कह रहे हैं कि ये मई के बीच तक तो चलने वाला है और उसके बाद भी टाइम लगेगा इसका ग्राफ नीचे होने में। और उसका मतलब क्या है? उसका मतलब है चाहे राज्य सरकारें, जैसे यूपी की सरकार है, लॉकडाउन करे ना करे, चाहे दिल्ली की सरकार जैसे सात दिन का लॉकडाउन करे जिसमें क्या हो बच सकता है किसी को पता नहीं है, उसके बावजूद इकॉनमी पर हमारा असर पड़ेगा ही पड़ेगा। क्योंकि कहीं पे अगर किसी ऑफिस में दो इन्फेक्शन वाले निकल गए तो क्या होगा, ऑफिस बंद हो जाएगा, वापस वर्क फ्रॉम होम। किसी फैक्ट्री में अगर दो पेशेंट निकल गए कोविड वाले तो क्या होगा, फैक्ट्री का शिफ्ट बंद हो जाएगा, फैक्ट्री में कम लोग काम करेंगे, लोग मार्केट नहीं जा रहे हैं, डर के मारे चीज़ें खरीद नहीं रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि अगर चीज़ें नहीं बिकेंगी तो इकॉनमी पर इम्पैक्ट होगा। प्लम्बर हो, इलेक्ट्रिशियन हो, कारपेंटर हो, पेंटर हो, इनको अब घर में लोग घुसने इस वक्त नहीं देंगे और इसके चलते क्या होगा, इनको काम नहीं मिलेगा। साथ में कंस्ट्रक्शन थोड़ा बहुत रुक जाएगा, जो रियल एस्टेट में थोड़ी बहुत खरीद फरोख्त फिर से हो रही थी वो रुक जाएगा। तो इकॉनमी पे असर पड़ने ही वाला है अगले दो तीन महीनों में। हम जानते हैं कि हमारी सरकार, चाहे ये मोदी सरकार हो चाहे कोई भी राज्य सरकार हो, COVID 19 रोकने में कामयाब नहीं हुई है, नाकाम है, ज़्यादातर सरकारें नाकाम है। तो ऐसे में हम आपको ही आत्मनिर्भर होना पड़ेगा, एक दूसरे तरह का आत्मनिर्भर, मतलब जितना हम इस वेव को कम कर पाएंगे, जितनी जल्दी इसको हम स्टॉप कर पाएंगे इस कोविड को, उतनी जल्दी इकॉनमी वापस पटरी पर आ सकेगी। नहीं तो हमारे लिए एक और साल होगा रिसेशन का, एक और साल होगा मंदी का, और उसके बाहर, उससे बाहर निकलना बहुत साल लग जाएंगे। तो एक ही चीज करना है आपको, कोविड को रोकना है ताकि इकॉनमी को बचाया जा सके। और इसमें चार चीजें महत्वपूर्ण हैं। सबसे नंबर वन चीज क्या है, मास्क पहनिए। मास्क पहनिए, क्योंकि मास्क से बहुत रोक, रोका जा सकता है ये इन्फेक्शन। पिछले दो तीन महीनों में देखा गया है कि लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं, लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं, जैसे ऐसे कर रहे हैं, घुल मिल रहे हैं जैसे कोविड कभी आया ही नहीं, और इससे बहुत तेजी से कोविड फिर से बढ़ा है। दूसरी बात है, अगर आप रह सकते हैं घर के अंदर तो घर के अंदर रहिए, अगर हो सके। अगर आपको कहीं पे काम पे जाना ही जाना है तो नंबर वन पे वापस जाइएगा, वो है मास्क पहनिए। नंबर थ्री क्या है, अगर लोगों को आपको मिलना है, अगर आप चाहते हैं कि देखिए मिलना है, कोई दोस्त हैं, कोई रिलेटिव हैं, माँ बाप हैं, आपको मिलना है, खुले जगह पे मिलिए, दोस्तों से पार्क में मिलिए, बाहर मिलिए, रोड पर मिलिए, क्योंकि देखा गया है कि आउटडोर यानी बाहर कोविड का ट्रांसमिशन 10% से भी कम है। अगर 100 कोविड का ट्रांसमिशन हुआ है दुनिया भर में तो 10 से भी कम बाहर के सिचुएशन में हुआ है, ठीक है। जितना हो सके आप अगर मीटिंग किसी से भी करना है तो बाहर कीजिए। हाँ, जैसे मैंने कहा कि अगर उसको रोका नहीं जा सकता है तो रोका नहीं जा सकता है, तो जैसे कि अगर आपको किसी अंदरूनी जगह, किसी कमरे में, किसी ऑफिस में काम करना है या लोगों से मिलना है तो Social Distancing सबसे ज़रूरी है। इसमें छः फीट का फासला सबसे ज़रूरी है। चाहे आपका कोई दोस्त आया हुआ है घर पे, उसको दूर रखिए। तो ये जो चार चीज़ें हैं इसी पे फोकस करना है, थोड़ा डिटेल में बताएंगे आज के इस एपिसोड में। तो जैसे मैंने बताया चार चीज़ें हैं, मास्क पहनिए, जितना हो सके घर के अंदर रहिए, बाहर मत जाइए। अगर आपको जाना है, किसी से मिलना है, ज़रूरी है तो आउटडोर में मिलिए, किसी पार्क में मिलिए, आपके घर के बाहर जो चबूतरा है वहाँ पर मिलिए, खुले में मिलिए, वहाँ पर इन्फेक्शन का रेट कम होता है। तीसरी बात क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था कि चौथी बात, चौथी बात ये है कि सोशल डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, छः फुट का फासला मेंटेन कीजिए। तो पहले नंबर पे आते हैं मास्क। मास्क क्यों? बहुत लोग कहते हैं अरे यार मास्क से कुछ नहीं होता, क्या फर्क पड़ता है यार, मेरे मुझे तो है ही नहीं, मुझे क्या फर्क पड़ता है। पहली बात है आपको है या नहीं आपको नहीं पता चलेगा। दुनिया भर में देखा गया है कि जितने भी कोविड के पॉजिटिव मिले हैं, जो कोविड पॉजिटिव हैं, है ना, उनमें से 80% ऐसे हैं जिनको कोई भी सिम्टम नहीं है, उनको पता ही कभी नहीं चलेगा कि उनको कोविड हुआ था। लेकिन बड़ी बात यह है कि वो कोविड ट्रांसमिट कर सकते हैं दूसरों को। ये बड़ी बात है, याद रखिएगा कि आप में कोई भी सिम्टम ना हो, बुखार नहीं है, खांसी नहीं है, आपके फेफड़े बिल्कुल ठीक है, लेकिन आपके मुंह में, नाक में कोविड के वायरस घूम रहे हैं। जब आप बात करेंगे ज़ोर से, आप कहीं पे गाना गाएंगे, आप किसी कारण से छींक देंगे, चाहे आपको खांसी सर्दी जुकाम हो या ना हो, तो आप वो ट्रांसमिट करेंगे और वो किसी और के ऊपर जा सकता है। छः फुट के फासले में वो जा सकता है। देखा गया है कि 20-30 फुट के फासले में भी जा सकता है। लेकिन इसलिए मास्क पहनने से क्या होता है, मास्क पहनने से ये रोक दिया जाता है। जैसे कि आप एक सिर्फ क्लॉथ मास्क, कपड़े का मास्क भी पहनेंगे तो स्टडी में देखा गया है कि 50 से 60 प्रतिशत उससे भी बच जाता है। जो एन नाइन्टी फाइव मास्क है, जो कि सबसे अच्छा मास्क है, उसको आप पहनेंगे और उनमें से वॉशेबल भी आता है आपके पास, आप वो धो भी सकते हैं, उसको अगर आप पहने तो मास्क पचानवे प्रतिशत, पचानवे प्रतिशत जो आप बात कर रहे हैं आपके मुंह से जो भी निकल रहा है वो रोक सकता है। एक दो स्टडी में देखा है कि वो 100 प्रतिशत रोक सकता है। मतलब आप कुछ भी बोले, अगर अच्छी तरह से आपने मास्क पहना है, जो एन नाइन्टी फाइव मास्क होता है उसके नाक पे एक ऐसा वायर होता है, उसको आप दबाइए, यहाँ से दबाइए, टाइट करके पहनिए, आप उसी के अंदर रहिए तो आपको, आप, आपको कोविड भी होगा तो 95% से 100% आप दूसरों को नहीं देंगे। अगर आप किसी से मिल रहे हैं जो आपके घर वाले ना हो, घर वालों के साथ आप कुछ कर नहीं सकते। अगर आपके घर में कोविड आ गया है तो आपको फिर वही मेंटेन करना पड़ेगा, मास्क पहनना वगैरह, वो अलग बात है। आप किसी से मिलने जा रहे हैं जिसको आपको पता नहीं कि वो कहाँ गए, किससे मिलने गए, तो खुद मास्क पहनिए। ऐसे ट्रीट कीजिए हर एक बंदे को कि उसको कोविड है, चाहे सिम्टम हो या ना हो, आप सोच लीजिए कि इसे कोविड है। तो इसी तरीके से आप खुद भी मास्क पहन के रखिए तो भी आप बच सकते हैं, तो भी आप बच सकते हैं। अगर दूसरे को कोविड है और वो खांसे बात करे तो आपके बचने का चांस थोड़ा कम है ज़रूर, फिर भी 70-80% आप बच सकते हैं अगर आप मास्क पहने। ये बहुत सारे टेस्ट में देखा गया है, ठीक है। अब मैं बात कर रहा हूं कि घर के अंदर रहिए। हाँ? बहुत लोगों को बाहर काम करने जाना ही जाना है, वो कुछ नहीं कर सकते। अगर वो नहीं करेंगे तो वो घर पे बैठ के खाने का इंतजाम नहीं कर सकते, तो वो वैसे ही मर जाएंगे, तो उनको बाहर जाना ही जाना है। लेकिन ऐसे लोग हैं जो मस्ती के लिए बाहर जा रहे हैं, है ना। आप मत जाइए। आप इसलिए मत जाइए क्योंकि जिसको काम पे जाना है, जिसको करना है काम, वो नहीं कर सकते कुछ, उनको बचा के रखिए। आप मस्ती के लिए इधर उधर घूम के जा रहे हैं, बिना मास्क के घूम रहे, टहल रहे हैं, बाइक पे घूम रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, किसी रेस्टोरेंट में, दुकान में घुस रहे हैं, तो आप उनको भी देने का, उनको कोविड देने का आप एक काम कर रहे हैं, है ना। तो आप उनकी ज़िंदगी पर एक क्वेश्चन मार्क डाल रहे हैं, तो आप मत कीजिए। घर पे बैठिए, ज़रूरी चीज़ें लाने लाना है, कुछ नहीं कर सकते, काम पे जाना है, कुछ नहीं कर सकते, है ना। लेकिन जितना हो सके आप अपने जो एम्प्लॉयर है उनको बोलिए कि आ, मुझे वर्क फ्रॉम होम कर, करने दीजिए। अगर आप खुद एम्प्लॉयर हैं, अगर आप खुद एम्प्लॉयर हैं, चाहे आप किसी आ, घर में जो काम करते हैं उनको एम्प्लॉय करते हैं, गार्ड को एम्प्लॉय करते हैं, ड्राइवर को एम्प्लॉय, उनको रहने दीजिए ना घर पे। अगर आप खुद अपना काम कर सकते हैं, हाँ बुजुर्ग लोग नहीं कर सकते हैं, जिनको कोई बीमारी है नहीं कर सकते, कर लीजिए, थोड़ा बहुत झाड़ू पोछा, बर्तन मांजना, खाना वाना बनाना खुद कर लीजिए, है ना।
आधी चीज़ें अभी डिलीवर हो रही हैं तो आप डिलीवरी पे डिपेंड कीजिए, ड्राइवर को मत बुलाइए। आपको अगर कहीं नहीं जाना है तो मत बुलाइए, है ना। तो ये सब चीज़ें आप कीजिए ताकि आपके अंडर जो एम्प्लॉय हो रहे हैं वो भी घर पे रह सके, उनको अपनी सैलरी दे दीजिए, है ना, वो उनको सैलरी दे दीजिए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, अगर आप एम्प्लॉयर हैं। अब आई बारी बाहर जाने की। अगर आपको बाहर जाना है, किसी से मिलना है, ज़रूरी है, कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है, किसी से मिलना है, बहुत दिनों बाद मिलना है, हाँ क्या हो जाता है कि घर पे बैठे बैठे मेंटल प्रॉब्लम भी लोगों को हो जाती है, तब वो मेंटल प्रॉब्लम दूर करने के लिए वो दोस्तों से मिलने जाते हैं। मिलना है मिलिए, लेकिन पार्क में मिलिए, छः फुट की दूरी रखिए। अगर आप बाहर मीट कर रहे हैं किसी को तो मास्क पहनिए, अगर देर के लिए आपको मीट करना है। कुछ स्टडीज़ में देखा गया है कि बाहर, अभी जैसे यूएस वगैरह में कहा जा रहा है कि अगर COVID के नंबर कम हो गए तो बाहर आपको मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप अकेले हैं, अगर आप अकेले हैं। अगर आपके आसपास कोई है तो मास्क ज़रूर पहनिए। दिल्ली जैसे शहर में जहां इस वक्त हम जानते हैं कि एक्टिव पेशेंट तीस हज़ार के आसपास है, है ना, और ये तो टेस्टेड पेशेंट है, कन्फर्म पेशेंट है, बहुत होंगे एसिम्टोमेटिक, अगर हम लेंगे तो एक लाख से कम नहीं होंगे ऐसे पेशेंट जो टेस्ट नहीं हुए। एक लाख लोग ऐसे होंगे जो कम से कम यहाँ पर एक्टिव पेशेंट को अगर हम चार गुना कर ले जिनको कोविड हो रखा है इस वक्त। हाँ, ये एस्टिमेट मैं ले रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे कोविड के पेशेंट होंगे जिनको पता नहीं है, कोई भी इनको सिम्टम नहीं है, लेकिन वो दूसरों को दे सकते हैं। हमारी जो सिटी है, हमारा तो दो करोड़ की आबादी है, दो करोड़ में एक लाख ऐसे लोग हैं जिनको हो सकता है हो, कंफर्म तो छब्बीस तीस हजार हैं ही, ऐसे बहुत हैं जिनको शायद एसिम्टोमेटिक है, घूम रहे हैं इधर उधर दिल्ली में। तो आप ऐसा कीजिए कि आपके आसपास बहुत चांस है ऐसे लोगों के आने के जो कोविड पेशेंट हो, तो आप ज़रूर मास्क पहन के रखिए इस वक्त, कम से कम बाहर भी, है ना, बाहर भी जाए। अकेले हैं तो मत पहनिए, अकेले टहल रहे हैं, आसपास कोई नहीं है, हो सकता है आपको पहनने की ज़रूरत नहीं। लेकिन बहुत सारे शहरों में आप गाड़ी के अंदर भी हो बाहर हो, लॉ है, आपको वो फॉलो करना पड़ेगा। जैसे दिल्ली में इस वक्त गाड़ी के अंदर आप खुद भी चल रहे हैं तो आपको मास्क पहनना पड़ेगा, तो आपको पहनना है। अगर आप किसी और शहर में जहाँ पे मास्क ज़रूरी नहीं है तो फिर भी पहनिए, क्योंकि आप खुद को सिर्फ नहीं बचा रहे हैं, दूसरों को भी बचा रहे हैं। अच्छा, और आखिरी बात जो है वो Social Distancing. गले मिलने की ज़रूरत नहीं है, सेल्फी खींचने की दोस्तों के साथ, यार मास्क उतार लेते हैं, एक सेल्फी का ही तो वक्त है, हाँ एक दो, उसी में हो सकता है आपको कोविड, ठीक है यार चलो गोलगप्पा खा लेते, दोनों एक ही प्लेट से शेयर कर लेंगे, उसी में आपको हो सकता है कोविड। मत कीजिए ये सब, दूरी मेंटेन कीजिए। वो होता है ना ट्रक के पीछे, हम्म हम्म उसी तरीके से वो लिखा होता है कि मेंटेन डिस्टेंस, ट्रक के पीछे लिखा होता है, बस के पीछे लिखा, उसी तरीके से आप मेंटेन डिस्टेंस कीजिए, छह फुट की दूरी, मास्क पहन के दोस्तों के साथ। इसी तरीके से हम फिर से कम कर सकते हैं। एक स्टडी में देखा गया है रिसेंटली कि अगर मास्क पहना जाए, मास्क पहना जाए तो धाड़ से कोविड का जो नंबर है गिरेगा, नए जो इन्फेक्शन है बहुत तेजी से गिरेगा अगर 100% मास्किंग हो। अगर वही अगर 80-70% पे गिर जाए, मतलब 100 में से 70% सिर्फ मास्क पहने, तो वो बढ़ता रहेगा। ठीक है, तो ये एक ही चीज है, इसी चीज से हम कोविड को हरा सकते हैं, इसी चीज से हम वापस काम पे जा सकते हैं, इसी चीज से इकॉनमी वापस पटरी पर आ सकती है। नहीं तो नहीं होगा, ये साफ है। फिर आपको भगवान भरोसे ही जीना पड़ेगा।